अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ mutton pulao की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ और ये रेसिपी बहुत आसान है और हम इसे प्रेशर कुकर में बनाएंगे तो ये बहुत ही जल्दी बन जाएगी। अगर आप बैचलर हो, आप अकेले रहते हो तो उनके लिए तो ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा औसम है क्योंकि इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और वन पॉट रेसिपी है। आपको प्रेशर कुकर में ही ये सारा जल्द से जल्द बन के रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने हाफ़ के जी mutton ले लिया है और इसे अच्छे से वॉश कर लिया है और जो इसके पीसेस हैं वो मैंने मीडियम ही रखे हुए हैं। ये देखिए इस तरह से। अभी हम इसमें one and half teaspoon ginger garlic paste add कर देंगे और हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, हम रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे, साथ ही में हम इसमें कोरिएंडर पाउडर भी ऐड कर देंगे। इसे हमें मैरिनेट करना है। हाफ टी स्पून हम ब्लैक पेपर और सॉल्ट जो है वो टेस्ट के अकॉर्डिंगली ऐड करेंगे। साथ ही में हम गरम मसाला और थोड़े से मिंट के लीव्स जो होते हैं वो ऐड कर देंगे और दही ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देना है और हाफ एन आवर के लिए इसे साइड में रख देना है मैरिनेशन के लिए, क्योंकि थोड़ा टाइम अगर आप रखोगे तो अच्छा है और अगर आप प्रेशर कुकर में नहीं बनाना चाहते तो इसे ज़्यादा टाइम के लिए रख लेना। तो यहाँ पर मैंने एक प्रेशर कुकर ले लिया है, इसमें ऑयल रख दिया था गरम करने के लिए। इसमें अनियन हम ऐड करेंगे तो दो कप अनियन मैंने ले ली है और इसे हमें थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक स्टर कर लेना है। इस तरह से आप करते जाइए। मेरी बहुत सी रेसिपी में मैंने बताया है कि किस तरह कौन से स्टेज पे आपको इसे निकालना रहता है। तो यहाँ पर ये ब्राउन हो गए तो हम इसे यहीं पे छोड़ देंगे और इसमें थोड़े से गरम मसाले ऐड कर देंगे, जिसमें ज़ीरा, ब्लैक पेपर कॉर्न, तेज़ पत्ता, सिनेमन सारा है। और इसे थोड़े से सेकंड के लिए यानी थर्टी सेकंड के लिए हम इसे स्टर करेंगे और जो हमने मैरिनेशन साइड में रखा था ना वो इस स्टेज पे हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छी तरह से चला लेंगे। हमें चार से पाँच मिनट लगेंगे इसे थोड़ा सा भूनने के लिए। हमें इसे ऑयल में थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। जब थोड़ा सा ऑयल इस तरह से सेपरेट होने लगे, ये देखिए जिस तरह से इसमें दिख रहा है, तो हम उस स्टेज पे इसमें टमाटोज़ ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ की टमाटो ली है और इसे स्लाइसेस में कट कर लिया है, वो ऐड कर देंगे और थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। और इसमें हम दो कप पानी ऐड करेंगे क्योंकि अभी हम इसे प्रेशर कुक करेंगे तो हमें इसे सात से आठ वेसल होने तक इसे हमें कुक कर लेना है। उतने में हमारा mutton जो है अच्छी तरह से पक जाएगा। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम rice ले लिया था जिसे मैंने वॉश कर लिया है।
आपका जब सेवन टू एट वेसल हो जाए तो हम इसे ओपन करेंगे तो इस तरह से आपको mutton मिलेगा। सारे मसाले अच्छे तरह से मिक्स हो जाएंगे। जो भी हमने अनियन टमाटो ऐड किया था वो सारा अच्छी तरह से पक जाएगा। तो यहाँ पर हम कुछ पुदीने के पत्ते, हरी मिर्ची और लेमन जूस ऐड करेंगे और इसे इस तरह से मिक्स कर देंगे। आप लेमन जूस स्किप भी कर सकते हो। और यहाँ पर जो मैंने rice वॉश करके रखा था वो इसमें ऐड कर दिया है। सॉल्ट हम इसी टाइम पे ऐड करेंगे। पानी वगैरह सॉल्ट जो है वो हम यहीं पे चेक कर लेंगे, प्रॉपर है। पानी जो है इसमें मैंने वन एंड हाफ कप ही ऐड किया है। और थोड़ा सा जब हमारा पानी जो है वो ड्राई हो जाए तो थोड़े से ब्राउन अनियन जो हमने निकाले थे साइड में रखे थे वो ऐड करके हम एक वेसल हो आने तक हम इसे कुक कर लेंगे। बस एक ही हमें वेसल लेना है क्योंकि उसमें हमारा rice जो है अच्छी तरह से पक जाएगा। अगर आप ज़्यादा लोगे तो वो ओवर कुक्ड हो जाएंगे हमारे rice. तो ये प्रॉपर है, ये देख सकते हो mutton हमारा rice सारा बराबर हो चुका है, अच्छी तरह से कुक हो चुका है। तो ये आसान सी रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। और अगर पसंद आई है रेसिपी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड SHARE ज़रूर करिएगा। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना और दुआ में याद रखना। वीडियो देखने के लिए thank you. अल्लाह हाफिज़।